ये दीपावली के दिन का है। ये मैंने सारा माला और जितना भी फूल का बंच वगैरह था सब बालकनी में धोकर सूखने दिया है और ये मिट्टी का दिया जिसको कि पानी में भिगोकर फिर सूखने दिया है। और ये आम का पल्लव और ये जो आर्टिफिशियल फूल है जो कि मैंने कल के ब्लॉग में दिखाया था, आप लोगों ने अगर देखा होगा तो समझ लिया होगा। दो मैंने मंगाया था, आप लोगों को सिर्फ येलो दिखाया था, इसमें पर्पल भी है। तो इसको पूरा फूल को खोल कर मैंने रखा है, यहाँ पर आप देख रहे हैं कटोरे में सारा चीज़ मैंने उससे खोल कर फिर इसको मुझे बनाना है, क्योंकि गेंदा का ओरिजिनल फूल से अगर हम इस तरह से बनाते हैं तो वो सूख जाता है, इसीलिए। और यहाँ पीछे में मैंने क्लॉथ पिन जो होता है कपड़े में पिन अटैच करने वाला, उसको ऐड किया है। लेकिन अब जो मैं बनाऊंगी वो बिल्कुल पतले फूलों का इस्तेमाल करूंगी। तो Hello dear, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। ये ब्लॉग दीपावली का है और आप लोगों को काफ़ी मज़ा आने वाला है। आप लोगों में से कोई भी नए हो इस चैनल पे तो चैनल subscribe कर लीजिएगा, क्योंकि इस पर सिर्फ एक ही जैसा वीडियो नहीं आता है, बिल्कुल हर तरह का वीडियो आपको मिलने वाला है। और यहाँ पर जो मैं खोल कर आपको दिखा रही हूँ ये है रंगोली, जिसे कि मैं खुद रंगोली खुद से क्रिएट करती हूँ, वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो एक कलर का दो दो डब्बा मैंने लिया हुआ है और पाँच छः कलर मैंने लिया हुआ है। और वाइट कलर नहीं मिल रहा था तो मैंने सोचा घर में ही मैं चावल को मिक्सर में ग्राइंड कर लूँगी तो वाइट कलर का रंगोली तैयार हो जाएगा। और वैसा ही मैंने किया था और हो गया था। तो अभी जल्दी जल्दी मैंने खाना वाना बनाकर खाना खिला दिया, वो ऑफिस गए, आ जाएंगे सवेरे ऐसा कह कर गए हैं। और अभी बज रहे हैं लगभग साढ़े बारह। तो अभी से ही मैं काम में लग गई हूँ। तो देख रहे हैं धूप पूरा सीधा अंदर आ रहा है, क्योंकि ये आगे वाले रूम में मैं बैठी हूँ, बालकनी से जो अंदर रूम है, तो उसको ब्राइटनेस अगर थोड़ा दिख रहा है तो उसको इग्नोर करिएगा। अब यहाँ पर मैं इसको स्टार बनाना शुरू करूँगी। तो सारे फूल, जो एक फ्लावर था उसमें चार चार पत्तियाँ थी, उससे भी मैंने उस फूल को कम किया और दो दो पत्ती का किया। काफ़ी खूबसूरत ये डेकोरेशन हुआ था। आप लोगों को मैं सारा लास्ट तक दिखाऊंगी, लास्ट तक देखिएगा। और काफ़ी इजी है ये बनाना, हालांकि आप स्टेपलर से इसको पिन भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने पतले वाले पिन का इस्तेमाल किया था। और ये चूँकि एक फूल में चार चार पत्तियाँ थी, ये येलो वाला, तो मैंने दो दो किया था, क्योंकि और भी इस फूल को बचा के गेट में लगाने के लिए मुझे माला बनाना था, तो यहाँ पर मैंने दो दो यूज किया था। तो पीछे से डालना पिन को सेट किया है ताकि आगे में उभरा ऐसा लगे। बाकी आप चाहें तो एक फूल को सटा भी सकते हैं, यानी कि मैं इसमें मैंने डिटेल में नहीं बताया है, आप लोग कहेंगे तो फिर किसी डेकोरेशन में मैं आपको डिटेल में बताऊंगी। इस तरह से कई तरह के डेकोरेशन आते हैं। तो यहाँ पर मैं जल्दी जल्दी आपको ये करके दिखा देती हूँ। कुछ स्टार यानी कि कुछ डेकोरेशन का ये पार्ट तैयार करके आपको दिखा देती हूँ, क्योंकि इसको बाहर के गेट में मुझे लगाना है और डबल सेलो टेप जो आता है उसमें ही चिपकाना है, कांटे वगैरह नहीं लगाना है। और अभी इसको करने में काफ़ी समय लग गया था, दो घंटे लगभग लग गए थे, क्योंकि सारे फूल को एक एक करके खोलना, फिर दो दो पत्तियों को अलग करना, फिर एक ही साइज़ का आम का पत्ता सेट करना। आप चाहें तो अशोक का भी पत्ता ले सकते हैं। और उसके बाद इसको किया था, इसको करने के बाद लगे हाथ कर ही दिया था। उसके बाद इसको करते करते दो ढाई बज गया था और आज बनाना था मुझे पुलाव, दाल बनाना था और पनीर की सब्ज़ी तो मैंने कैंसिल कर दी, पनीर लाया हुआ था उसको कैंसिल कर दिया क्योंकि इन्होंने कहा आज लहसुन प्याज यूज़ नहीं करना है तो मुझे बिना लहसुन प्याज का पनीर का सब्ज़ी बनाना आता ही नहीं है तो मैंने आज सोचा आलू गोभी ही बना लूँगी और कुछ चटनी वगैरह, मिठाई वगैरह तो आज होता ही है और देखिए कितना प्यारा लग रहा है। तो कुछ मैंने छोटे छोटे पत्तों का बनाया था क्योंकि जब मैं गेट आपको दिखाऊँगी तो आप देखिएगा एक साइड बिल्कुल जगह नहीं था तो उधर छोटा छोटा ही पत्ती का सेट हो पाता तो मैंने पहले ही उसको माप लिया था, इसीलिए उसी के अनुसार मैं बना रही हूँ और काफ़ी प्यारा डेकोरेशन हुआ था और मैं कैसे ये सब कर पाती हूँ मुझे भी आश्चर्य कभी कभी होता है क्योंकि एक तो आप रंगोली बना रहे हो, ऊपर से ये खुद डेकोरेट का माला वगैरह अगर बना है तो आप ला के टांग देते हो तो हो गया, ये बना बना कर करना आप लोग जो भी करते होगे उनको पता होगा कितना मेहनत लगता है, फिर खाना भी बनाना, खुद भी तैयार होना है, बच्चों को भी तैयार करना है, नीचे एक समय फिक्स रहता है, इतने समय में आपको नीचे जाना है, सोसाइटी के सारे लोग वहाँ इकट्ठा होते हैं तो आतिशबाजी वगैरह होता है। तो आप लोगों को बिल्कुल मज़ा आने वाला है और मुझे लगता है मज़ा आ भी रहा होगा आप लोगों आप लोगों में से किसी को भी अगर अच्छा लग रहा है तो वीडियो लाइक करिएगा, कमेंट कर बताइएगा आपको मेरा ये प्रयास, ये मेहनत कैसा लग रहा है। और देखेंगे इतना सारा मैंने बना लिया है और जो जितना भी मतलब मतलब मैंने पत्ते को तोड़ कर रखा है उस सारे पत्ते को कुछ बड़े बनाने हैं, कुछ छोटे बनाने हैं, सबको मैं बना लूँगी। और इसके पहले जो मैंने आप लोगों से शेयर किया था कि क्या-क्या मैंने लिया था उसका वीडियो ज़रूर देखिए, क्योंकि इस चैनल पे हर चीज़ आते रहता है। आप लोगों में से कोई भी अगर पुराना है तो उनको पता है, सिर्फ खाना बनाना या फिर सिर्फ सिलाई या फिर मेकअप, सिर्फ एक ही चीज़ नहीं बल्कि हर चीज़ आपको, इसीलिए तो इस चैनल का नाम ही है Achievementinall. और आप लोगों ने काफ़ी सराहा सराहा है ये कह के कि आपके चैनल का नाम जिस तरह से है उसी तरह आप हर चीज़ दिखाती हैं, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, इसीलिए आप लोगों के लिए मैं इतना मेहनत करती हूँ। तो चलिए अब आपको गेट दिखाते हैं। ये देखेंगे फाइनल लुक मेरे गेट का और ज़रूर बताइएगा कैसा लग रहा है। इधर साइड वाला आप जिधर कुंडी लगी है देख रहे हैं, छोटा छोटा जो मैंने बनाया था वो इधर अटैच किया हुआ है और वो ये इधर बगल वाली का है। और ये ऊपर आप देख रहे हैं जो इससे फ्लावर बचाया उसको दूर दूर उस वो जो पाइप मैंने निकाला था उससे सेट किया है। ऊपर में भी आम का पल्लव जो एक हल्का ग्रीन पत्ता आता है उससे ऊपर में डेकोरेट किया हुआ है। और ये जो पूजा घर के सामने में जो ये फ्लावर दो लगाई थी इसको मैंने आज यहाँ पर हैंग कर दिया, तो ज़रूर बताइएगा कैसा लगा। और ये देखेंगे रंगोली मैंने अभी तुरंत इसको कंप्लीट किया है। और रंगोली जब मैंने स्टार्ट किया था तो लगभग ढाई बज रहे थे, वो डोर डेकोरेशन का तैयार करके मैंने वो तो बाबू के सामने में कर लिया, लेकिन रंगोली इसको जगा रहने के बाद नहीं बना सकती, इसलिए मैंने पहले इसको सुला लिया, फिर मैंने रंगोली बनाया, इसमें भी काफ़ी समय लगाया है, लगा है। तो इसी बॉटल में होल बना लिया, उसी से मैंने बनाया है। ज़रूर कमेंट कर बताइएगा कि मेरा ये रंगोली कैसा लगा। बनाना तो बहुत चाह रही थी, लेकिन समय का बिल्कुल अभाव था। और दो चार लोग होते हैं ना कि मान लीजिए कोई रंगोली बना रहा है, कोई खाना बना रहा है तो सारा टेंशन एक ही व्यक्ति को होता है। अब देखेंगे यहाँ पर मैं किचन आ गई हूँ और किचन तुरंत नहीं आई थी, ढाई बजे रंगोली बनाना शुरू किया था, साढ़े तीन तो वहीं लग गया था सारा चीज़ कंप्लीट करने में। उसके बाद फिर एक बार झाड़ू दिया, फिर पोछा किया शाम के समय में चादर वगैरह, बेडशीट वगैरह, क्योंकि कुछ लोग भी घर आते हैं, लेकिन मैंने वो सब सूट नहीं किया। <laughs> थोड़ा सा समय दीजिए, जैसे जैसे पुराना होते जाऊँगी मुझे सारा एक्सपीरियंस हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं बना रही हूँ ड्राई फ्रूट्स पुलाव दाल, ये काफ़ी अच्छा बनता है और आप लोग ज़रूर कमेंट कर बताइएगा आप लोगों में से कौन कौन ये पुलाव बनाते हैं। इस पुलाव के लिए क्या करना था, मैंने सबसे पहले काजू और किशमिश और सूखा नारियल को फ्राई किया घी में, शुद्ध घी में, किशमिश लास्ट में डाला था। अब यहाँ पर मैं मखाना को थोड़ा सा हार्ड कर रही हूँ, क्योंकि मखाना सिर्फ दाल में दिया जाता है और पुलाव में मखाना यूज नहीं किया जाता है। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगी, जो पुलाव का चावल है उसको मैंने दो घंटा पहले ही धोकर और उसको पानी उसका पूरा एक एक बूंद गरने के लिए छोड़ दिया था। ये देखेंगे दूध ढकने वाले पर मैंने इस चावल को रखा था। घी में मैंने डायरेक्ट चावल डाल दिया, मुझे ये याद नहीं रहा क्योंकि खड़ी गरम मसाला भी इसमें डाली जाती है। तब मैं साइड करके इसमें पहले खड़ी मसाला डाल लूँगी। खड़ी मसाला में जैसे कि आपका दालचीनी हो गया, बड़ी इलायची हो गया, जावित्री हो गया, छोटी इलायची, लौंग, काली मिर्च जिसको कि मरीच कहते हैं, इन सारी चीज़ों को घी में डालकर थोड़ा सा रोस्ट कर लीजिए। जीरा यहाँ पर नहीं डालना है, नहीं तो जीरा राइस हो जाएगा। ये ड्राई फ्रूट्स पुलाव है, एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आप लोग कहेंगे तो मैं डिटेल में भी बताऊँगी। इतना सुंदर खाने में लगता है, इतना स्वादिष्ट लगता है। तो यहाँ पर मैं सारी चीज़ों को साइड से घी में डाल दिया है और अब साथ साथ चावल को भी फ्राई कर लूँगी। और दाल उधर मेरा हो गया है, कुकर में है, उसको खाली करना है। और अब इसमें मैं क्या करूँगी, थोड़ा सा नमक डाल दूँगी। यहाँ पर तो लौंग वगैरह मैं डाल रही हूँ, लौंग मरीच सब डालना है। और नमक डालकर इसको अच्छे से चावल को मीडियम फ्लेम पर कम से कम दस मिनट तक आपको रोस्ट करना है कि पूरा चावल में घी अच्छे से मिल जाए। उसके बाद मैं क्या करूँगी, इस सारे चावल को कुकर में डाल दूँगी और कुकर में जो इस पुलाव का दाल बना है उसको खाली कर लूँगी। ये चावल है पुलाव वाला, आप देख रहे हैं, इसी चावल से मैंने बनाया है। तो यहाँ पर मैं चावल को कुकर में डाल के और कोई टोपिया वगैरह में दाल निकाल लूँगी। और अभी लगभग समय कितना हो रहा होगा, मुझे लगता है पौने छः हो रहा है, क्योंकि आठ बजे हम लोगों को नीचे जाना है, अभी तक ये आए नहीं हैं। तो जल्दी जल्दी मैंने सोचा किचन के कुछ काम को भी निपटा दूँ। तो इधर तो मैं पुलाव दाल का सब तैयारी कर रही हूँ इंडक्शन पे, उधर मैं सब्ज़ी चढ़ा, मैंने चढ़ा दिया है टमाटर है, मटर है, फूल गोभी है, आलू है, इसका सब्ज़ी मैं बना रही हूँ। इमली की चटनी मैंने पहले ही बना दी थी। और इसका दाल भी देखेंगे बिल्कुल अलग तरीके से बनता है। आप देख रहे हैं बिल्कुल गाढ़ा और दाल बिल्कुल खड़ी खड़ी दिखनी चाहिए। तो अब मैं सारे चावल को कुकर में डालकर और चावल के अंदाजे से पानी डाल दूँगी और जो खड़ी गरम मसाला मैंने चावल को फ्राई करने में डाला था, उसी खड़ी मसाला को मैंने मिक्सी में पीस लिया है पानी डाल के और थोड़ा सा धनिया पाउडर, जीरा पाउडर डाल के। तो थोड़ा सा वो पिसा हुआ भी गरम मसाला डालूँगी क्योंकि जब पुलाव सर्व करूँगी तो जो खड़ी मसाला है उसको तो निकाल दूँगी क्योंकि वो मुँह में जाएगा तो अच्छा नहीं लगेगा। और इसी को जो मैंने ग्राइंड किया है उसको डालूँगी तो पुलाव में कलर भी आता है और स्वाद भी आता है। तो ये गरम मसाला थोड़ा सा मैं पुलाव में डालकर मिला दूँगी और अंदाजे से पानी डालकर उसको सेट करके रख दूँगी। और दाल के लिए फिर से शुद्ध घी डालूँगी। शुद्ध घी में तेज़पात डालूँगी और उसमें थोड़ा सा आप चाहें तो जीरा डाल सकते हैं। और फिर जो कटोरे में गरम मसाला पिसा हुआ बचा है उसको डालकर थोड़ा सा गरम मसाला जब भुंजा जाए तो फिर आप उस दाल को डाल दीजिए। और दाल अगर आपका ज़्यादा गाढ़ा है, थोड़ा पानी उसमें मिला के डाल दीजिए। और पानी आप चाहें तो जो दाल में ड्राई फ्रूट्स डाल रहे हैं, जैसे पुलाव में मैंने डाला तो अभी भी आप डाल सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मसाला में मिल जाएगा। हालाँकि आप डाल सकते हैं, लेकिन मैंने पहले ही कर लिया। अब दाल में मैं पानी मिला लूँगी जितना मुझे पतला चाहिए, गीला चाहिए, और इसको मैंने डाल दिया। अब इसमें मैं ड्राई फ्रूट्स डाल दूँगी और एक ढक्कन लगा दूँगी पाँच मिनट के लिए, क्योंकि ड्राई फ्रूट्स भी जो है उसको भी पकना थोड़ा सा ज़रूरी होता है। और मखाना भी मैं इसी में डाल दूँगी और एक ढक्कन पाँच मिनट के लिए, पाँच मिनट या दो तीन मिनट के लिए आप डाल दीजिए मीडियम फ्लेम पर। और इस तरह से जो पुलाव का है कुकर में मैंने सेट किया, उसमें पानी डालकर अच्छे से मिलाकर उसको भी सेट कर दूँगी। इस तरह से पुलाव, दाल और सब्ज़ी, चटनी, मिठाई वगैरह तैयार हो गया है। कचौड़ी भी मैं बना लूँगी और इसके बाद चलूँगी अब पूजा की तैयारी में। और यहाँ ये आ गए हैं, मैंने बाबू को भी तैयार कर दिया है, मैं भी तैयार हो गई हूँ। मेरा और बाबू का ड्रेस सेम सेम मिल रहा है। इन्होंने भी ब्लू ही पहना है, अभी आपको दिखने को मिल जाएगा, लेकिन हम लोगों के कलर से थोड़ा सा अलग है। तो यहाँ पर जल्दी जल्दी आप समझ सकते हैं, मैं एक दिन का पूरा आपको दिखा रही हूँ। एक ही व्यक्ति डेकोरेट भी कर रहा है, रंगोली भी बना रहा है, खाना भी बना लिया मैंने। अब पूजा करके सामने आई हूँ तो यहाँ पर मैंने रंगोली नहीं बनाया है। तो यहाँ मैंने छोटा सा रंगोली क्रिएट किया था, अगले दिन मैंने बड़ा बनाया था, लेकिन अभी तो बिल्कुल छोटा सा बनाऊँगी, लेकिन बनाऊँगी ज़रूर पूजा घर के सामने में। और ये जो है बालकनी वगैरह में कैंडल जला रहे हैं, पूजा के समय ही जलाया जाता है। और बल्ब वगैरह तो पहले से ही लगा हुआ है। बाबू हमको बालकनी से लाके मिट्टी का दीपक दिया, क्योंकि उसको भी जलाना है अभी। और यहाँ पर मैं पूजा कर रही हूँ, मेरा पूजा हो जाएगा, फिर ये आएँगे, दोनों मिलकर आरती करेंगे। और यहाँ पर जल्दी जल्दी छोटा सा रंगोली बनाएँगे। तो बताइए आप लोगों ने क्या क्या किया था। सबको तो इस पर्व में, पर्व ऐसा ही होता है जिसमें बहुत ज़्यादा काम करना होता है, लेकिन काफ़ी मज़ा आने वाला होता है।
छठ में तो हम लोग कहीं नहीं जा रहे हैं, इस बार तो घर भी नहीं जा पाए और यहाँ पर मैंने रंगोली बनाना शुरू कर दिया है और पूजा शुरू होने के बाद हम लोग नीचे पूजा हो जाएगा कंप्लीट, फिर हम लोग हम लोग मिठाई वगैरह खा लेंगे, फिर नीचे जाएँगे, नीचे में पटाखा वगैरह बाबू जो भी है, उसके बाद फिर पटाखा वगैरह फोड़ने के बाद फिर हम लोग ऊपर आएँगे, खाना पीना खाएँगे। तो अब आपसे नीचे मिलेंगे और उसके बाद फिर इस ब्लॉग का एंड करेंगे और उम्मीद करते हैं आपको मेरा ये ब्लॉग पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो ज़रूर कमेंट्स कर बताइएगा। मैंने आपको अपने पूरे दिन का जो है दीपावली के दिन का काम काज शेयर किया है और आशा करती हूँ बहुत पसंद आया होगा आप लोगों को। देखिए मेरा बेटा कितना हेल्प कर रहा है मुझे और यहाँ पर मैंने रंगोली भी क्रिएट कर लिया। ये जो मैं ड्रेस पहनी हूँ मैंने खुद से बनाया है। आ, नीचे में जो है हाफ़ बाजू यानी कि स्लीवलेस गाउन है और ऊपर से इस तरह से फुल बाजू का कॉलर वाला front and side slit kurti है। काफ़ी प्यारा है और इनको भी आप देख ही रहे हैं ब्लू कुर्ते और ट्राउज़र में ये हैं। कैंडल वगैरह जला रहे हैं। अब बाबू भी पीछे पीछे जाएगा इनके साथ कैंडल जलाने के लिए और यहाँ पर मैं पूजा करूँगी। पूजा में काफ़ी समय लगा था मेरे पूजा करने के बाद। फिर हम दोनों ने मिलकर आरती किया था। उसके बाद मिठाई वगैरह खा के फिर नीचे हम लोग गए थे। यानी कि आठ बजे का समय था, ये सात बजे तक, सवा सात बजे तक घर आ गए थे। फिर इन्होंने भी स्नान वगैरह किया, ये भी रेडी हुए। हम लोग मतलब समय के साथ सब कुछ हो गया था। और साइड में जो आप ये रखा देख रहे हैं, ये ब्लैंकेट है। ब्लैंकेट कहिए या रजाई कहिए, रजाई बेडशीट कवर बेडशीट और पिलो कवर सेट है। अब हम लोग आ गए हैं नीचे तो नीचे में आतिशबाजी होगी और इसके साथ ही इस वीडियो का एंड करती हूँ। तो बाय बाय डियर, मिलती हूँ मैं आपसे अपने अगले वीडियो में। बने रहिए इस चैनल के साथ। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। Bye bye dear, love you all.